हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक है टाइम एंड डिस्टेंस यानी समय और दूरी। आज की इस वीडियो में हम लोग टाइम एंड डिस्टेंस का पूरा कॉन्सेप्ट देखेंगे, इसके कुछ फॉर्मूलाज होते हैं उन्हें देखेंगे और कुछ इसके हम बेसिक क्वेश्चन को देखेंगे, ठीक है। और जैसे जैसे इसके हम पार्ट देखते जाएंगे वैसे वैसे क्वेश्चन का लेवल बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो क्वेश्चन की शुरुआत करने से पहले इसके कुछ बेसिक फॉर्मूलाज होते हैं, पहले हम उन्हें देख लेते हैं, ठीक है। तो हमारा पहला फॉर्मूला होता है, अगर हमें डिस्टेंस निकालना हो तो स्पीड इंटू हम टाइम करते हैं, ठीक है। यानी कि अगर हमें दूरी निकालनी हो तो चाल गुना हम समय करेंगे, ठीक है। ये हमारा पहला फॉर्मूला है, ठीक है। और दूसरा फॉर्मूला होता है, अगर हमें चाल निकालनी हो तो दूरी बटे समय हम करते हैं, यानी स्पीड निकालना है तो डिस्टेंस बटे टाइम हम करते हैं, ठीक है। ये दो फॉर्मूला हो गया। और तीसरा फॉर्मूला होता है, समय अगर हमें निकालना हो तो समय निकालने का फॉर्मूला होता है दूरी बटे चाल, ठीक है। यानी कि अगर हमें टाइम निकालना है तो डिस्टेंस बटे हम स्पीड करते हैं, ठीक है। ये ये तो इसके कुछ बेसिक फॉर्मूलाज थे, कुछ और भी बातें हैं वो भी आप जान लें। देखिए, जैसे किलोमीटर और मीटर का एक सेट होता है, ठीक है। जैसे किलोमीटर, किलोमीटर पर आवर और आवर, इसका एक सेट होता है, ठीक है। यानी किलो, अगर टाइम आपको आवर में दिया हो तो उसका स्पीड किलोमीटर पर आवर में होना चाहिए, ठीक है। और उसका जो डिस्टेंस है वो किलोमीटर में होना चाहिए, ठीक है। अगर आपको टाइम सेकंड में दिया हुआ है, ठीक है, सेकंड में दिया हुआ है तो उसका स्पीड मीटर पर सेकंड में होना चाहिए और उसका डिस्टेंस मीटर में होना चाहिए, ठीक है। इसका एक सेट होता है। अब देखिए, अगर आपको कहा जाए कि बहत्तर किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में इसका स्पीड चेंज करें तो कैसे हम चेंज करेंगे? तो हम 72 को गुना करेंगे पाँच बटे अठारह से, ठीक है। जब हम 72 को पाँच बटे अठारह से करेंगे, उसके बाद सॉल्व करेंगे, काटेंगे इसे, तो यहाँ निकल जाएगा 20 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो इसका स्पीड इस तरह से चेंज किया जाता है। और अगर स्पीड हो 15 मीटर पर सेकेंड और हमें इसका स्पीड चेंज करना हो किसमें, किलोमीटर पर आवर में, तो हम कैसे चेंज करेंगे? हम लिखेंगे पंद्रह गुने अठारह बटे पाँच, ठीक है। बस इसे चेंज कर देना है, पाँच बटे अठारह करेंगे मिनट पर सेकंड के लिए और अठारह बटे पाँच करेंगे किलोमीटर पर आवर निकालने के लिए, ठीक है। तो यहाँ निकल जाएगा चौवन किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और देखिए, अगर कहा जाए कि एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, तो एक किलोमीटर में एक हजार मीटर होते हैं, ठीक है। अब चलिए हम इसकी कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। तो पहला एग्जाम्पल आपके सामने है। क्वेश्चन में कहा जा रहा है एक कार 90 किलोमीटर पर आवर घंटे के चाल से चल रही है, उसकी चाल मीटर पर सेकेंड में बताएं, ठीक है। यहाँ आपको क्या बताना है, मीटर पर सेकेंड में आपको बताना है उसकी चाल क्या होगी, ठीक है। तो देखिए, कार का स्पीड क्या है, 90 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। इसे हमें मीटर पर सेकंड में चेंज करना है, तो हम कैसे चेंज करेंगे, नब्बे गुने पाँच बटे अठारह हम करेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए ये नब्बे अठारह से पांच बार में कट जाएगा, पाँच पचे पच्चीस, यानी कि इसका स्पीड हो जाएगा पच्चीस मीटर पर सेकंड, ठीक है। ये हो गया इसका आंसर।
अब देखिए दूसरा एग्जाम्पल। दूसरे एग्जाम्पल में कहा जा रहा है एक साइकिल सवार 750 मीटर की दूरी 2 मिनट 30 सेकेंड में तय करता है, उसकी चाल किलोमीटर पर आवर में बताएं। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ डिस्टेंस कितना है, साढ़े सात सौ मीटर, ठीक है, और टाइम कितना है, दो मिनट तीस सेकेंड, यानी कि कुल कितना है, एक सौ पचास सेकेंड है, ठीक है। हमें यहाँ क्या निकालना है, हमें स्पीड निकालना है, ठीक है। स्पीड अगर हम निकालेंगे तो डिस्टेंस बाई टाइम करेंगे। डिस्टेंस है साढ़े सात सौ मीटर और टाइम हो जाएगा डेढ़ सौ सेकेंड। उसके बाद सात सौ पचास को डेढ़ सौ से काटेंगे तो पाँच से कट जाएगा, तो यहाँ हो गया पाँच मीटर पर सेकेंड। अब देखिए क्वेश्चन में, क्वेश्चन में मांगा जा रहा है आपसे क्या, किलोमीटर पर आवर में आंसर मांगा जा रहा है, और हमने निकाला है यहाँ मीटर पर सेकंड में, तो इसे हमें चेंज करना पड़ेगा किलोमीटर पर आवर में। तो गुना अठारह बटे हम पाँच करेंगे, ठीक है। तो पाँच गुने अठारह बटे पाँच जब हम करेंगे तो यहाँ निकल के आएगा पाँच पाँच कट जाएगा अठारह किलोमीटर पर आवर। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा अठारह किलोमीटर पर आवर। तो अब आइए तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरे क्वेश्चन में है एक व्यक्ति 600 मीटर लंबी गली को 5 मिनट में पार करता है, उसकी चाल किलोमीटर पर आवर में बताएं, ठीक है। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ डिस्टेंस कितना है, 600 मीटर, ठीक है, और टाइम कितना है, टाइम है यहाँ 5 मिनट, और 5 मिनट में कितना सेकंड होता है, तो 300 सेकंड यहाँ हो जाएगा। हमें निकालना क्या है, स्पीड निकालना है, तो स्पीड का फॉर्मूला डिस्टेंस बाई टाइम। तो डिस्टेंस हो जाएगा 600 मीटर और टाइम हो जाएगा 300 सेकेंड। तो जब इसे हमने काटा तो यहाँ निकल गया हमारा 2 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो हमें आंसर किस में निकालना है, किलोमीटर पर आवर में निकालना है। तो इस दो को गुना हम अठारह बटे पाँच करेंगे तो यहाँ हो जाएगा छत्तीस बटे पाँच, ठीक है। छत्तीस को पाँच से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा seven point two kilometre per hour. ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो अब आइए क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार में है एक व्यक्ति पाँच किलोमीटर पर आवर के चाल से चलकर एक पुल को पंद्रह मिनट में पार करता है तो उसकी लंबाई मीटर में बताएं। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करके देखते हैं। तो यहाँ पर स्पीड कितना है, पाँच किलोमीटर पर आवर है, टाइम कितना है, पंद्रह मिनट है। हमें निकालना है डिस्टेंस। डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला हो जाता है डिस्टेंस बराबर स्पीड इंटू टाइम, ठीक है। सबसे पहले यहाँ देखिए, यहाँ स्पीड है किलोमीटर पर आवर में, टाइम है मिनट में, ठीक है। तो इस स्पीड को हम मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे तो पाँच गुने पाँच बटे अठारह हो जाएगा, ठीक है, और गुने में पंद्रह मिनट, और यहाँ पर मिनट है इसे भी हम सेकंड में चेंज करेंगे तो पंद्रह गुने हम सिक्सटी लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद देखें, उसके बाद इसे आप काटेंगे, सॉल्व करेंगे तो यहाँ डिस्टेंस निकल के आया 1250 मीटर। ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर।
तो अब आइए क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच में है, एक कार 108 किलोमीटर पर आवर के चाल से चल रही है तो वह 15 सेकंड में कितनी दूरी तय करेगी? तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ स्पीड कितना है? 108 किलोमीटर पर आवर है। टाइम कितना है? 15 सेकंड है। हमें यहाँ क्या निकालना है? हमें डिस्टेंस निकालना है। डिस्टेंस का क्या फॉर्मूला हो जाएगा? डिस्टेंस बराबर स्पीड इंटू टाइम, ठीक है। तो देखिए यहाँ स्पीड है किलोमीटर पर आवर में है, टाइम सेकंड में है, तो सबसे पहले हमें इस स्पीड को मीटर पर सेकंड में चेंज करना है। तो 108 गुने पाँच बटे अठारह हम करेंगे और गुने में 15 सेकंड, ठीक है। उसके बाद इसे हम काटेंगे, सॉल्व करेंगे तो यहाँ डिस्टेंस निकल के आ गया 450 मीटर। ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो अब आइए क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छः में है, एक व्यक्ति एक स्थान से दूसरे स्थान तक 10 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से जाता है तथा वापस 15 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से आता है। पूरे यात्रा के दौरान उसकी औसत चाल क्या थी? तो चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करके देखते हैं। यहाँ हमें क्या निकालना है, उसका औसत चाल यानी एवरेज स्पीड हमें निकालना है। तो एवरेज स्पीड निकालने का फॉर्मूला हो जाता है टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ हम करेंगे टू गुने दस और गुने पंद्रह, ठीक है, यानी कि 10 किलोमीटर से वो रफ्तार से वो जाता है और 15 किलोमीटर रफ्तार से वो आता है, ठीक है। ये हो जाएगा x, ये हो जाएगा y, यानी टू गुने दस और गुने हमने किया 15 और बटे में हो जाएगा 10 प्लस पंद्रह, तो यहाँ हो जाएगा तीन सौ बटे पच्चीस, ठीक है। उसके बाद 300 को हम 25 से काटेंगे तो 12 से कट जाएगा, तो हो जाएगा 12 किलोमीटर पर आवर उसका औसत औसत चाल हो जाएगा 12 किलोमीटर पर आवर। ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो अब आइए क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात में है, एक व्यक्ति अपने यात्रा का आधा भाग 60 किलोमीटर पर आवर के चाल से जाता है तथा शेष भाग 40 किलोमीटर पर आवर के चाल से जाता है, तो पूरे यात्रा में उसकी औसत चाल क्या थी? तो यहाँ भी इस क्वेश्चन में हमें क्या निकालना है, औसत चाल यानी हमें एवरेज स्पीड निकालना है। तो एवरेज स्पीड निकालने का क्या फॉर्मूला होता है, टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई, ठीक है। तो यहाँ हम करेंगे two into sixty into forty, ठीक है, क्योंकि देखिए यहाँ आधा भाग वो 60 किलोमीटर पर आवर से जाता है और आधा भाग 40 किलोमीटर पर आवर से जाता है। तो यहाँ दो गुने साठ गुने चालीस हो गया, बटे में साठ प्लस चालीस, यानी कि यहाँ हो जाएगा नीचे में 100। उसके बाद इसे हम काटेंगे, सॉल्व करेंगे तो यहाँ निकल के आया 48 किलोमीटर पर आवर। ये हो जाएगा इसका एवरेज स्पीड, ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो अब आइए क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ में है, एक व्यक्ति पहला 160 किलोमीटर की दूरी चौंसठ किलोमीटर पर आवर के चाल से जाता है तथा आगे 160 किलोमीटर की दूरी 80 किलोमीटर पर आवर के चाल से जाता है, कुल 320 किलोमीटर की दूरी का औसत चाल क्या होगा?
तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करके देखते हैं। तो इस क्वेश्चन को भी हम उसी फॉर्मूला से सॉल्व करके देखेंगे। एवरेज स्पीड हमें निकालना है तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला हो जाता है टू एक्स वाई बटे एक्स प्लस वाई, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर टू इंटू हम करेंगे सिक्सटी फोर इंटू करेंगे एट्टी, ठीक है। देखिए यहाँ पर पहला 160 किलोमीटर की दूरी जब वो तय कर रहा है तो चौंसठ किलोमीटर पर आवर से तय कर रहा है, तो ये एक्स हो गया, ठीक है। और आगे का 160 किलोमीटर की दूरी वह 80 किलोमीटर पर आवर के चाल से तय कर रहा है, तो ये हो जाएगा वाई। तो यहाँ हमने किया दो गुने चौंसठ गुने अस्सी और बटे में हो जाएगा चौंसठ प्लस अस्सी, यानी कि इन दोनों को जोड़ेंगे तो हो जाएगा एक सौ चौवालीस, ठीक है। उसके बाद इसे हम काटेंगे, उसके बाद इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ निकल के आया 71.11 यानी इकहत्तर पॉइंट ग्यारह किलोमीटर पर आवर, ये हो जाएगा एवरेज स्पीड, ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो आज की वीडियो यहीं तक रहने देते हैं दोस्तों, और बाकी के क्वेश्चन हम इसके नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। इसका नेक्स्ट पार्ट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों, तो वो आप ज़रूर देख लेंगे। तो अगर ये वाला वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो पर लाइक ज़रूर कर दें और इसी तरह रोज़ नए नए वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Okay, thank you.